हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel. Friends, इस चैनल पर ये जो डबल एक्सेल साइज़ के cardigan को मैंने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाया हुआ है। आज मैं आपको इस cardigan की medium, large, XL, double XL और ट्रिपल एक्सेल साइज़ के लिए ऊन के अनुसार फंदे लेना बताऊंगी कि किस साइज़ में कौन सी ऊन में कितने फंदे लेने हैं, डिज़ाइन को कैसे एडजस्ट करना है, घटाई कितनी करनी है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो cardigan है ये डबल एक्सेल साइज़ का cardigan है और इसे मैंने चैनल पर बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाया हुआ है, तो आप इसके सभी पार्ट चैनल पर देख सकती हैं। और अगर आप सेम डिज़ाइन में और मीडियम साइज़ के लिए ये cardigan बुनना चाहती हैं और आपकी ऊन इस तरह से ये थ्री प्लाई वाली हो, तो आपको इस cardigan के लिए थ्री प्लाई वाली ऊन में, ये देखिएगा, मीडियम साइज़ के लिए तीन प्लाई वाली ऊन में 101 फंदे लेने हैं। 101 फंदे में ये जो डिज़ाइन है 19 के मल्टीपल प्लस दो फंदे से बनता है। तो 101 फंदे में दोनों साइड पर आपके तीन तीन फंदे उल्टे उल्टे आ जाएंगे और बीच में आपका ऐसे ही डिज़ाइन एडजस्ट हो जाएगा। फ्रंट के पार्ट में जब आप फंदे लेंगी, बैक पार्ट में 101 फंदे हैं तो 101 का हाफ करके और प्लस पाँच फंदे हमें पट्टी के लिए डालने होते हैं। जब हम 101 का हाफ करते हैं तो हमारे जो फंदे हैं इक्यावन एक साइड और 50 फंदे एक साइड होते हैं। तो दोनों साइड के इक्यावन इक्यावन करके पाँच पाँच फंदे पट्टी के लिए डालेंगे तो दोनों पार्ट के हमारे छप्पन छप्पन फंदे हो जाएंगे। छप्पन फंदे में से 10 फंदे की बटन पट्टी बनानी है और आपके 46 फंदे बचेंगे। 46 में आपको डिज़ाइन एडजस्ट करना है। डिज़ाइन एडजस्ट करते टाइम चार चार फंदे दोनों साइड पर आपके उल्टे उल्टे आ जाएंगे। इसकी बाजू में आपको मीडियम साइज़ के लिए 42 फंदे लेने हैं। 42 फंदे में दोनों साइड पर आपके दो दो फंदे उल्टे उल्टे आ जाएंगे। मीडियम साइज़ के लिए मुड्ढे की घटाई के लिए आपको चार तीन दो एक की घटाई करनी है। और फ्रेंड्स, ये बाजू में जब आप फंदे बढ़ाती जाएंगी, बनाने का तरीका सेम होगा। आप चैनल पर इसके सभी पार्ट डबल एक्सेल साइज में देख लीजिएगा कि कैसे क्या करना है। बुनाई का तरीका सेम होगा, सिर्फ फंदे ही कम ज़्यादा होंगे। तो इसकी बाजू में आपको लास्ट तक 92 से 96 फंदे तक आपको कर लेने हैं और उसके बाद अगर लेंथ आपकी बचे तो बिना फंदे बढ़ाए पूरी कर सकती हैं। बाजू की जो घटाई करनी है वो आपको इसमें चार तीन दो एक से करनी है और उसके बाद फिर से एक फंदे की, फिर से एक की और फिर दो फंदे की घटाई करके जितने फंदे बचे उन्हें आप बाइंड ऑफ कर दीजिएगा। ये तो हो गया फ्रेंड्स इस तीन प्लाई वाली ऊन में। अगर आपकी ऊन देखिएगा इस तरह से, ये जो नॉर्मल ऊन होती है इसमें तीन तार नहीं होते हैं, ये किसी भी कंपनी की हो सकती है। अगर इस ऊन से मीडियम साइज़ के लिए cardigan बनाना चाहती हैं तो आप इसमें 107 फंदे डाल लीजिए बैक पार्ट में।
जब आप फ्रंट के पार्ट बनाएँगी, और फ्रेंड्स 107 फंदे में फ्रंट पार्ट बनाने से पहले ये बता देती हूँ, जब आप इस डिज़ाइन को एडजस्ट करेंगी तो दोनों साइड पर आपके छः छः फंदे उल्टे आएँगे तो आपका ये जो डिज़ाइन है सेम ही एडजस्ट हो जाएगा। और 107 फंदे बैक पार्ट में होंगे तो फ्रंट के पार्ट में आपने इसमें 59 और 59 फंदे डाल लेने हैं। और 59 में से 10 फंदे की पट्टी बनानी है 49 फंदे में आपको डिज़ाइन एडजस्ट करना है। डिज़ाइन एडजस्ट करते टाइम एक साइड पर आपके पाँच फंदे उल्टे बचेंगे और एक साइड पर आपके छः फंदे उल्टे बचेंगे। अगर आप चाहो तो पट्टी के साथ साथ कोई भी केबल बना सकती हैं तो फिर आपको ज़्यादा फंदे एक साइड में उल्टे नहीं बनाने होंगे। बाजू में आपको वही 42 फंदे रखने हैं और दो दो फंदे उल्टे उल्टे आ जाएँगे और लास्ट तक जो आपको फंदे बढ़ाने हैं वही 92 से 95 तक रख सकती हैं। मीडियम साइज़ के लिए कंधे पर आप इसके 30 फंदे रख लीजिए तो इसके जो कंधे की चौड़ाई है वो बिल्कुल सही बन जाएगी। तो फ्रेंड्स ये तो हो गया है मीडियम साइज़ के लिए। अब अगर आप इस cardigan को एल साइज़ में बुनना चाहती हैं सेम डिज़ाइन के साथ तो ये देखिएगा, ये एल साइज़ की मेजरमेंट है। एल साइज़ के लिए इस थ्री प्लाई वाली ऊन में आप इसमें 116 फंदे डाल लीजिए। 116 में दोनों साइड पर एक एक फंदा आपका उल्टा आएगा और बीच में आपका सेम डिज़ाइन एडजस्ट हो जाएगा। जब आप फ्रंट के लिए फंदे लेंगी तो 63 और 63 दोनों पार्ट के हो जाएँगे। 63 में से 10 फंदे की बटन पट्टी बनानी है और 53 फंदे में आपको डिज़ाइन एडजस्ट करना है। और पट्टी के साथ आप इसमें कोई केबल भी बना सकती हैं और अगर केबल नहीं बनाती हैं तो बाकी के फंदे को आप उल्टा उल्टा बुन लीजिए। बाजू में इसके लिए भी आप 42 फंदे लीजिए, दोनों साइड पर दो दो फंदे आपके उल्टे आ जाएँगे। ऊपर तक आपको इसमें भी 92 से 96 तक ही फंदे रखने हैं। मुड्डे की जो घटाई करनी है, इसमें भी वही चार तीन दो एक से करनी है और बाजू की घटाई भी मीडियम और लार्ज की सेम ही होती है। चार तीन दो एक और फिर से एक फंदे की, फिर से एक ही और फिर दो फंदे की घटाई करके बाजू के सारे फंदे बाइंड ऑफ़ कर सकती हैं। और फ्रेंड्स ये तो हो गया है तीन प्लाई वाली ऊन में एल साइज़ के लिए। और अगर इस ऊन से बनाना हो तो फिर आप इसमें 120 फंदे बैक पार्ट में डाल लीजिएगा। और फ्रेंड्स अगर आपको ऊन आपकी ज़्यादा पतली हो तो फिर आप उसमें 124 फंदे डाल लीजिए। 124 फंदे में दोनों साइड पर आपके पाँच पाँच फंदे उल्टे आ जाएँगे। फ्रंट में 124 के हिसाब से आपको 67 और 67 फंदे लेने हैं। 67 में से 10 फंदे की पट्टी बनानी है 57 में डिज़ाइन को एडजस्ट करना है। एक्स्ट्रा फंदे इसमें नहीं बचेंगे 19 के मल्टीपल से ये डिज़ाइन ही एडजस्ट होगा तो आप इसमें एक फंदा एक्स्ट्रा बढ़ा सकती हैं डिज़ाइन को एडजस्ट करते टाइम और जो इसकी पट्टी वाली साइड होगी वहाँ पर आपको एक्स्ट्रा फंदा रखने की ज़रूरत नहीं है।
बाजू में वही आप इसमें 42 फंदे ले लीजिए और कंधे के इसके वही 30 फंदे आप छोड़ दीजिए। तो मीडियम और लार्ज साइज़ की ये मेजरमेंट आपकी हो गई है। अगर आप ये सेम cardigan अब एक्सल साइज़ में बनाना चाहती हैं तो ये देखिएगा, ये इसकी एक्सल साइज़ की मेजरमेंट है। तो एक्सल साइज़ में अगर आपकी जो ऊन है इस तरह से थ्री प्लाई वाली ऊन हो तो थ्री प्लाई वाली ऊन में इसमें 124 फंदे डाल लीजिए। 124 फंदे में दोनों साइड पर पाँच पाँच फंदे आपके उल्टे आएँगे। ये ऊन फ्रेंड्स ज़्यादा सॉफ्ट होती है, इसीलिए हम इसमें पाँच से छः फंदे कम ही रखते हैं तो साइज़ हमारा अच्छा बन जाता है। तो दोनों साइड पर पाँच पाँच फंदे आप उल्टे रखिए। फ्रंट के लिए जब आप फंदे लेंगी तो 124 के हिसाब से फ्रंट के दोनों पार्ट के 67 और 67 फंदे आएँगे। 67 में से 10 फंदे की आप पट्टी बना लीजिएगा। 57 में आप डिज़ाइन को एडजस्ट कीजिएगा। और मुड्डे की घटाई आपको एक्सल साइज़ के लिए पाँच, तीन, दो और एक से करनी है। और जब आप इसकी बाजू के लिए फंदे लेंगी तो बाजू में आप 44 फंदे डाल लीजिएगा। और फंदे बढ़ाने का तरीका मैंने इस cardigan के लिए बताया हुआ है, वैसे ही बढ़ाना है। और फंदे बढ़ाते हुए लास्ट तक आप इसमें 98 से 100 फंदे तक कर लीजिएगा। बाजू की जो घटाई करनी है पाँच, तीन, दो, एक और फिर से एक, फिर से एक और फिर दो फंदे की घटाई करने के बाद सारे फंदे बाइंड ऑफ कर दीजिएगा। और जो आपको ऊपर कंधे के लिए फंदे छोड़ने हैं वो 30 से 31 फंदे आप छोड़ दीजिएगा। ये तो हो गया है फ्रेंड्स एक्सल साइज़ के लिए तीन प्लाई वाली ऊन का। और अगर आपकी ऊन इस तरह से ये नॉर्मल हो तो नॉर्मल ऊन के लिए आप इसमें 128 फंदे डाल लीजिए। 128 फंदे में दोनों साइड पर आपके सात सात फंदे उल्टे उल्टे आ जाएँगे। जब आप 128 फंदे बैक पार्ट में लेंगी तो फ्रंट के लिए आपको 69 और 69 फंदे लेने होंगे। 69 में से 10 फंदे की बटन पट्टी निकालनी है और 59 फंदे में आपको डिजाइन एडजस्ट करना है। उन्नीस या सत्तावन दो फंदे बचेंगे। सिलाई वाली साइड में दो फंदे उल्टे कर लेना और पट्टी वाली साइड आपको एक्स्ट्रा फंदे रखने की ज़रूरत नहीं है। बाजू में आप इसके 44 फंदे डाल लीजिएगा और 105 से 110 फंदे तक आप इसके लास्ट तक जो है बना सकती हैं। और फ्रेंड्स ये इस नॉर्मल ऊन में रखने हैं 105 से 110 और प्लाई वाली में अट्ठानवे से 100 तक। बाजू की जो घटाई करनी है वो वही पाँच तीन दो एक एक और फिर ये दो ऐसे ही करनी है। तो ये हो गई है एक्सल साइज की मेजरमेंट दोनों ही ऊन के अनुसार।
और फ्रेंड्स, ये जो साइज़ है ये डबल एक्सल है, इसे मैंने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाया हुआ है। फिर भी मैं आपको इसकी मेजरमेंट बता देती हूँ कि इसमें मैंने कितने फंदे लिए हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो डबल एक्सल साइज़ का cardigan है, इसके बैक पार्ट में मैंने एक सौ उनतालीस फंदे लिए थे, 139। 19 के मल्टीपल प्लस दो से डिज़ाइन एडजस्ट होता है, तो मैंने इसमें जो है 139 फंदे लिए थे, जिससे मेरे दोनों साइड पर तीन तीन फंदे एक्स्ट्रा आए थे जो मैंने उल्टे बनाए थे। अब बैक पार्ट में 139 फंदे थे, तो फ्रंट में जब मैंने इसके फंदे लिए तो फ्रंट के लिए 75 और 75 फंदे मैंने लिए हुए हैं। 10 फंदे की ये वाली बटन पट्टी बनाई हुई है और जो मेरे 69 फंदे बचे उसमें मैंने इस डिज़ाइन को एडजस्ट किया हुआ है। इसमें मैंने जो मुड्डे की घटाई की है वो मैंने पाँच, चार, दो और एक से की हुई है। इसकी बाजू में मैंने यहाँ पर 44 फंदे लिए हुए हैं और बाजू के लास्ट तक मैंने इसमें 102 फंदे किए थे और बाजू की जो मैंने इसकी घटाई की थी वो पाँच, चार, तीन, दो, एक, एक, एक और फिर दो, ऐसे मैंने इसकी घटाई की हुई है और बाकी इसे मैंने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बुनना बताया हुआ है। अगर इसी cardigan को आप नॉर्मल ऊन में बुनना चाहती हैं तो आप इसके बैक पार्ट में 145 फंदे डाल लीजिएगा और फ्रेंड्स ये दोनों साइड में आपके छः छः फंदे फिर उल्टे उल्टे आ जाएँगे। और बैक पार्ट के हिसाब से जब आप फ्रंट पार्ट में फंदे लेंगी तो आपके फ्रंट के दोनों पार्ट के 78 और 78 फंदे आ जाएँगे। 78 में आप 10 फंदे की बटन पट्टी बना लीजिए, 68 फंदे में आप डिज़ाइन को एडजस्ट कीजिए, एक्स्ट्रा जो फंदे बचे उन्हें उल्टा उल्टा बनाइए। बाजू में वही आपको 44 फंदे लेने हैं और बाजू में लास्ट तक जो आपको फंदे बनाने हैं वो आप इसमें 110 से 115 फंदे तक कर लीजिए, तो आपकी बाजू का जो साइज़ है वो बिल्कुल परफेक्ट बन जाएगा। तो फ्रेंड्स ये हो गई है डबल एक्सल साइज़ की मेजरमेंट और इसे मैंने सिखाया भी हुआ है। अगर अब इस सेम cardigan को आप डबल एक्सल के बाद ट्रिपल एक्सल साइज़ यानी जो फ्री साइज़ होता है वो बनाना चाहती हैं तो उसके लिए देखिएगा फ्रेंड्स, फ्री साइज़ के लिए इस तीन प्लाई वाली ऊन से अगर आप इस cardigan को बनाना चाहती हैं तो इसके बैक पार्ट में आप एक सौ चौवन फंदे डाल लीजिए। एक सौ चौवन फंदे में जब आप इस डिज़ाइन को एडजस्ट करेंगी तो दोनों साइड पर आपका एक एक फंदा उल्टा आएगा और बीच में आपका सेम डिज़ाइन एडजस्ट हो जाएगा। बैक पार्ट के हिसाब से जब आप इसके फ्रंट पार्ट में फंदे लेंगी तो आपको 82 और 82 फंदे डाल लेने हैं। 82 फंदे में 10 फंदे की आप बटन पट्टी बना लीजिए। 72 फंदे में डिज़ाइन को एडजस्ट करना है। एक्स्ट्रा जो फंदे होते हैं, अगर आप इस बटन पट्टी के साथ साथ कोई भी केबल बना लेंगी तो इस cardigan की जो लुक है वो और भी सुंदर आ जाएगी। तो आप कोई भी केबल एडजस्ट कीजिए, उसके बाद डिज़ाइन को बनाते हुए इसको सेट कर लीजिएगा।
और फ्रेंड्स ये देखिएगा, इस साइज़ में अगर आपको इसकी मुड्डे की घटाई करनी है तो पाँच, चार, तीन, दो और एक से कर लीजिए तो इसकी जो घटाई है, आर्म होल है, वो बिल्कुल अच्छी बन जाएगी। इसकी बाजू के लिए आप इस तीन प्लाई वाली ऊन में 46 फंदे डाल लीजिए। 46 फंदे में दोनों साइड पर आपके चार चार फंदे उल्टे उल्टे आ जाएँगे। बाजू की जो घटाई करनी है वो सेम ही करनी है। पाँच, चार, तीन, दो, एक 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 और ये दो। ये घटाई करने के बाद सारे फंदे आप इसमें बाइंड ऑफ़ कर दीजिए और इसके शोल्डर पर आप चौंतीस से पैंतीस फंदे छोड़ सकती हैं दोनों ही तरह की ऊन में। और फ्रेंड्स ये तो हो गया है प्लाई वाली ऊन में। अगर इस नॉर्मल ऊन से ये फ्री साइज़ या ट्रिपल XL साइज़ cardigan बुनना हो तो इसके बैक पार्ट में आप 164 फंदे डाल लीजिए, जिसमें आपके छः छः फंदे दोनों साइड पर उल्टे उल्टे आ जाएँगे। जब आप इसके फ्रंट पार्ट के लिए फंदे लेंगी तो आपको 87 और 87 दोनों पार्ट के हो जाएँगे। 87 में से 10 या 11 फंदे की आप बटन पट्टी निकाल दीजिए। बाकी के अगर 10 फंदे की बनाती हैं तो 77 बचेंगे, नहीं तो आपके 76 बचेंगे। तो 10 फंदे की पट्टी बनाइए, 77 फंदे में डिजाइन को एडजस्ट कीजिए। बाजू के लिए वही आप 46 फंदे डाल लीजिए और ऊपर तक आप 110 से 120 या 122 फंदे तक बढ़ा दीजिए। बाजू की जो घटाई करनी है नॉर्मल ऊन में भी वही करनी है, पाँच, चार, तीन, दो, एक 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 और ये दो। ये घटाई करने के बाद आप इसके जितने फंदे बचे बाजू के वो सारे फंदे आप बाइंड ऑफ कर दीजिए। गले की जो घटाई मैंने इस cardigan में बताई हुई है सभी साइज के लिए वो सेम ही होती चली जाएगी, क्योंकि शोल्डर के जो फंदे हैं वो मैंने सब साइज के हिसाब से बताए हैं, तो उसी हिसाब से उसकी घटाई आगे आगे बढ़ती चली जाएगी। और लेंथ फ्रेंड से इसकी आप हाइट के अनुसार रखिएगा, क्योंकि सबकी हाइट एक जैसी नहीं होती है, किसी की कम होती है, किसी की ज़्यादा होती है, किसी को ज़्यादा लॉन्ग पहनना होता है, किसी को नॉर्मल और किसी को शॉर्ट, तो उस हिसाब से आप इसकी लेंथ का नाप रख लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आपको साइज़ के अनुसार इस मेजरमेंट की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियोज़ सबसे पहले देख सकें। Thank you.